राकेश तृपाटी जी आपसे आकिरकार क्या आदेश मुक्मंत्री योगी आदितिनाथ ने दिया है और क्यों इस पर राजनीती हो रही है खासतर पर मुहरम और कावण यात्रा को लेकर पर पर राजनीती है ने पर रही है जिसमें कावण यात्रा निकलती है और क्यों दोनों को लेकर के कैसे टक्रा होते थे कैसे नियमों की धजियां उड़ाई जाती थी और कैसे कावण यात्रा पर प्रतिबंध में लगा दिया गया था ये सब हमने अपने उत्तरप्रदेश में सपाबसपा के सासनकाल में होते हुए देखा है उत्तरप्रदेश में योगया दितनात के सरकार की मनसा इस्पस्ट है कि ना मुहर्रम के किसी जूरूस पर कोई प्रतिबंध होगा ना ताजिया ले जाने पर कोई प्रतिबंध होगा ना कावण वयात्रा निकालने पर कोई प्रतिबंध होगा हाँ ये बात पहे हैं कि सबको नियमों का सर्तों का कानूनों का सबको पालन करना होगा कावण यात्रा निकल रही है तो उसमें भी डीजे कितने डेसिबल का बजेगा इसको लेकर के एक गाइडलाइस जारी की गई है डीजे की उचाई कितनी होगी इसको लेकर के गाडलाई जैरी की गई है कोई भी व्यक्ति जब सारधनिक तोर पर निकलेगा तो पब्लिक कन्वेंस को डिस्टरब नहीं करेगा तई रूट पर ही चलने का काम करेगा कोई नई परंपरा नहीं सुरू की जाएगी यह बिल्कुल इसपस्ट है कि किसी भी व्यक्ति को इस बात की इजाज़त नहीं हो जकती है कि वो इस परकार का कोई आच्रण परस्तुत करे जिससे समाज में भय व्याप्त हो कोई अपनी प्रहुता का परदर्शन करने के लिए किसी को डराने धमकाने के लिए जूरूस में अगर आच्रण सस्तर का परदर्शन करना आए तो यह पूरी तरह से इलीगल होगा यह अभ्यास में आया है पहले हमने देखा है कि कई जब सारजनिक जूरूस निकलते हैं तो सारजनिक जूरूसों में अस्तर सस्तर का परदर्शन अपनी प्रहुता दिखाने के लिए अपनी ताकत दिखाने के लिए यह प्रियोक किया जाता रहा है इसको पूरी तरह से रोकने के लिए दानिश कुरेशी जी राकेश त्रिपाठी कह रहे हैं कि आस्तर श्त्र का प्रदरशन बिलकुल नहीं होना चाहिए और हमने देखा है कि मुहर्ण में किस तरह से आस्तर श्त्र का प्रदरशन होता है काई बार क्या कहेंगे आप दो डूसरी बात तो बाद में कहूंगा पहले मैं गुजराज के एमदावाद में हूँ और आज यहाँ जगनात भगवान की यात्रा निकली हुई है आप आजाहिए और देख लीजिए इसके हाथ में शस्त्र है और किस तरीके के शस्त्र है अच्छा यहाँ भी भारती जिर्टा पार्टी की सरकार है इस पर मैं बाद में आऊंगा आप उन्होंने उत्तरवदेश की बात किये तो उत्तरवदेश का जवाब देदू आपसे इसे यह पूछ लीजिए कि अस्त्र शस्त्र सबसे पहले तमाम लोगों के लिए आप प्रतिवंगत कर दीजिए और जिनकी पर्मेशन है को लीजित दी जाँनी चाहिए चाहिए वो घर्देश के दुट शेयरे के दिल शफर पूजा करते हों या पिर आपको काजिया तारी के लिए क्राड़ करने वाले या यह यह तो जो जो दो लोग हैं वह थो बिचारे उसका इस्तिमाल करते हैं और आपके सामने है अब सवाल यह है कि अंग्रेजों ने जो कानून बनाया था इस देश में सबसे पहला कानून था और आम्स एक से वही लोग गवराते थे इस देश में देखिए हमारे नौजवानों के अंदर में दानिश जी मैं आपके पास लोड़ता हूँ हमारे साथ समाजवादी पार्टी के पूर्व सांसद हैं एस्टी हसन जी आपने मुखमंत्री योगी आदितनात का ये आदिश सुना होगा उनके मताबिक धार्मिक यात्राओं जलूसों में किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र का प पाबंदी लगाने की बात की जारी उसकी प्रदर्शन पर तो आपत्ती क्यों है किसी को मैं ये मास्त करना चाहता हूं कि सौ दो सो सांसे ये परंपराएं चलिए आ रही है कि धार्मिक जुरूसों में अस्त्र शस्त्र लेके आते हैं लोग को उसका प्रदर्शन करते हैं अपनी कला दिखाते हैं क्या इन दो सालों में कोई एक ऐसा वाक्या हुआ है जिससे कि किया गया हूं मेरी नौरिस में तो है नहीं तो मैं तो नहीं समझता कि इसकी को ऐसी खास जमूरत थी लेकिन आगा करा भी है तो सब के लिए बराबार का सुनुक होना चाहिए ऐसा ना हो कि एक तरफ तो शस्त्र लिए जा रहा है दूसरे पर वाक को प्रदर्शन साहब जो आदेश मैं पढ़ रहा हूं जो मुखमंत्री की मीटिंग में बोला गया है कि धार्मिक यात्राओं जुलूसों में किसी प्रकार के अस्त्र शस्त्र का प्रदर्शन नहीं तो यह मुहर्म से कैसे जुड़ा इसमें तो धार्मिक यात्रा जुलूस तो सभी धर्मों का आ जा सब्सक्राइब करते हैं कि लोगों के दिल धड़ापने लगते हैं गाली के शीशे और खिर्ट्यों के शीशे जंजनाने लगते हैं उन पर आएक तक प्रशासन ने क्यों निगार डानी तो नहीं आदेश में ये भी कहा गया स्ट्राइस डीजे या ताजिया को अनुमती न ना मिलें तो फिर परिशानी कहा है परिशानी देखे परिशानी वहा होती जब इनसाफ नहीं होता बराबर का सुनुक सब के साथ है और जब बराबर का सुनुक होगा सब के साथ बराबरी का वैभार होगा तो पर कहीं कोई परिशानी नहीं है ऐसा ना हो कि एक तरफ दिख हम उम्मीद करते हैं पिशासन से किसी भी धार्मी जुरूस में इसका प्रिदक्रिया क्या है? देखे मैं अपना विचार दे सकता हूँ, मैं पिर बता नहीं समाइवाजी पार्टी का, लेकि समाइवाजी पार्टी भी यही कहेंगी, कि सब के साथ बराबर का सुनुक हो, सारे कानून बराबर से सब के लागू हो, किसी एक दूसरे को यह ना लगे, कि हमारे पाबंदी या दूसरे को पाबंदी भी लिए। कि आज प्रभु जगनात ही की यात्रा में ये पूरी तरह से जोट येह, आपके टीवी स्क्रीन पर बहुत साफ तोर पर उत्तर प्रदेश की योग ubiquyaat इतना सरकार के निर्धेश चल रहे हैं, इस पस्त तोर पर धार्मिक जूरूस कहा गया है, दानिस कुरेसी मत जुट बोला करिए आपके जुट एक्सपोज हो जाते हैं और ये इसके आधार पर आप इसको जिस्को जिस्को अनुमती नहीं है किसी को अनुमती नहीं है आप बिल्कुल दिखाओ खोब लाइब दिखाओ आप जीनियूस का कैमरा मंगवा लो जीनियूस को सच दिखाने का क्यां करता है देश को वो सच दिखाएगा और ये भी सच दिखादेगा कि कैसे आप जूट बगवासा करके करते हैं मुहर्रम पर अने लिए मुझे आप समझ नहीं आ रहा है दानिस को ऐसे ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी का निर्देश जब सबके लिए समानता का व्योहर कर रहा है तो इसके अलोचना करने की वजा है आपको तो प्रसंसा करने ही चाहिए आज स्वागत करना चा आप जीनियूस का कैमरा मंगाने के लिए मुझे से कहने क्या सकता है क्या हम अपनी कैमरा टीम बेस देंगे लेकिन दानिस जी दानिस जी जीनियूस